भगवान के जो चरण कमल है ना, वो उनके निष्काम भक्तों के हृदय से कभी दूर होते ही नहीं है। क्यों दूर नहीं होते? सकाम भक्तों के हृदय से तो दूर हो जाते हैं, निष्काम भक्तों के हृदय से भगवान के चरण कमल कभी दूर होते नहीं। सकाम भक्तों के हृदय से क्यों दूर हो जाते हैं? क्योंकि वो भगवान से किराया मांग लेते हैं। आप यहां से श्रीनगर गए और किसी अत्यंत सुविधाजनक भवन में, होटल में रुके आप। वहां तो झील में भी मकान बने हुए हैं, झील में, डल झील में लकड़ी के नौकाओं पर मकान बने रहते हैं। हम भी एक में देख के आए, कुछ लोग थे, उन्होंने कहा महाराज जी दिखाते हैं। कई साल पुरानी बात है, संभवतः साठ हजार रुपये बताया था एक का, एक रात्रि रहने का साठ हजार रुपये, कई साल पुरानी, ये सन 2000 की बात होगी। सबसे बड़ा था, अब तो और महंगे होंगे। तो उन्होंने कहा हम लोग रुकेंगे नहीं, हम तो खाली आपको दिखाने आए हैं। क्या कहना महाराज, हम वहां से कुछ कमल के फूल लाए थे अपने ठाकुर जी को अर्पित, हमने कि चलो यहाँ आए तो कुछ तो ले चलें। अद्भुत। पर कितने दिन रहोगे भाई सुविधा पूर्व, पूर्ण भवन में, जब तक आपकी अंटी में पैसा है और किराए देने की सामर्थ्य नहीं है तो घुसने भी नहीं दिया जाएगा। किराए के भवन में आप अधिक समय तक रह नहीं सकते हैं। और ऐसा कोई भवन मिल जाए कि घर का जो मालिक है वो चरणों में पड़कर कहे कि अब हम मालिक नहीं, अब आप ही इसके मालिक हो, तुम क्या हो? हम तो आपके सेवक हैं। अहर्निश सेवा करे, और जब आप प्रसन्न होकर कहें कि कुछ मांग लो तो रोने लगे, बोले आपकी सेवा से बड़ी क्या चीज़ है, सब कुछ तो मिल गया। भाई ये देखो अब तो हम जाएंगे। बोले भाई देखो आप तो सर्वतंत्र स्वतंत्र हैं, आपको रोक कौन सकता है, पर हम अब आपके सामने पड़े हैं, आपको जाना हो तो जाओ, हमारी छाती पर पैर रख के चले जाओ। ऐसा कोई प्रेमी अनुरागी मिल जाए तो आप कहेंगे भैया आप तो यहीं रह जाएंगे। ऐसे प्रेमी अनुरागी निष्काम भक्त होते हैं जो अपने हृदय का अधीश्वर श्री ठाकुर जी को ही बना देते हैं। सर्वविध उनकी सेवा करते हैं और उनकी सेवा के बदले कुछ नहीं चाहते हैं। ऐसे निष्काम भक्त प्रणय रसनया भी बद्धा, प्रेम की रस्सी में ठाकुर जी के चरणों को बांध लेते हैं। भगवान की हिम्मत नहीं है कि उन प्रेमियों के हृदय से बाहर चले जाएं, नहीं जा सकते।
श्री सीताराम। प्रतिदिन सत्संग एवं दर्शन के लिए श्री महाराज जी के ऑफिशियल चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।